बच्चों, आज का टॉपिक है अर्थ magnetism यानी भूचुंबकत्व। तो देखिए, अर्थ magnetism इसको समझने के लिए हम लोग पहले कुछ बेसिक चीज़ देखते हैं। ये आपका अर्थ है और ये अर्थ का सेंटर है। ये जो वर्टिकल लाइन पास हो रहा है, इस वर्टिकल लाइन को कहते हैं ज्योग्राफिकल एक्सिस। इस वर्टिकल लाइन को क्या कहा गया? ज्योग्राफिकल एक्सिस यानी भौगोलिक अक्ष। ये आपका हो गया ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल और ये हो गया ज्योग्राफिकल साउथ पोल। इसको भौगोलिक उत्तर, ज्योग्राफिकल को हिंदी में भौगोलिक कहते हैं। तो ज्योग्राफिकल नॉर्थ इसको एनजी और ज्योग्राफिकल साउथ इसको एसजी से रिप्रेजेंट करते हैं। यानी हो गया भौगोलिक उत्तर, ये हो गया भौगोलिक दक्षिण, और दोनों ध्रुव को मिलाने वाला जो लाइन है this is called geographical axis. ये हो गया अर्थ। ठीक है, हमारा जो अर्थ है वह एक विशाल चुंबक की तरह काम करता है। अर्थ के चारों तरफ एक मैग्नेटिक फील्ड बनता है जो अर्थ के कारण ही बनता है। इसका मतलब अर्थ क्या है, एक मैग्नेट की भांति व्यवहार करता है। हमारा जो पृथ्वी है यह एक चुंबक की भांति बिहेव करता है। तो ऐसा मान लिया गया है कि अर्थ के सेंटर पर एक डाइपोल है जिसको हम मैग्नेटिक डाइपोल कहते हैं। इस मैग्नेटिक डाइपोल यानी अर्थ के सेंटर पर हमने मान लिया कि एक छड़ चुंबक है और इसी छड़ चुंबक के कारण पृथ्वी के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनता है। एक्चुअल में ऐसा कोई चुंबक नहीं होता, लेकिन ऐसा मान लिया गया। क्यों, किस आधार पर माना गया? क्योंकि अर्थ के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनता है और वह मैग्नेटिक फील्ड का जो पैटर्न है बिल्कुल उसी तरह है कि मानो यहाँ सेंटर पर एक इस तरह से मैग्नेटिक डाइपोल रखा हुआ हो। तो इस मैग्नेटिक डाइपोल के कारण पृथ्वी के चारों तरफ क्या बनता है, मैग्नेटिक फील्ड। यह जो बार मैग्नेट है अर्थ के सेंटर पर, ऐसा माना गया है कि अर्थ के सेंटर पर एक बार मैग्नेट है जिसको हम मैग्नेटिक डाइपोल कहते हैं, उसका साउथ पोल ऊपर है और नॉर्थ पोल नीचे है। ठीक है, तो ये जो लाइन होगा साउथ पोल और नॉर्थ पोल को मिलाने वाला लाइन, इस लाइन को हम कहेंगे मैग्नेटिक एक्सिस, जबकि ये वाला जो लाइन है इस लाइन को कहते हैं ज्योग्राफिकल एक्सिस। हिंदी में कहें तो ये भौगोलिक अक्ष है और ये क्या है, चुंबकीय अक्ष। ये हो गया भौगोलिक अक्ष और ये हो गया चुंबकीय अक्ष। दोनों एक्सिस के बीच का एंगल जो होता है ये 11.3 डिग्री होता है। Geographical axis and magnetic axis के बीच 11.3 डिग्री का एंगल बनता है। इसको मैग्नेटिक नॉर्थ कहेंगे, इसको मैग्नेटिक साउथ, इसको ज्योग्राफिकल नॉर्थ, इसको ज्योग्राफिकल साउथ। क्लियर है? यानी दो नॉर्थ पोल हो गया, एक ज्योग्राफिकल नॉर्थ जो ज्योग्राफी यानी जो हमारा जो ज्योग्राफी है, अर्थ का जो स्ट्रक्चर है, उसके हिसाब से नॉर्थ पोल ये है, लेकिन अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड होता है चारों तरफ, तो उसके हिसाब से नॉर्थ पोल इसको माना गया। यानी मैग्नेट के हिसाब से नॉर्थ पोल यहाँ है और अर्थ का जो ज्योग्राफी है, डिज़ाइन है, उसके हिसाब से नॉर्थ पोल यहाँ पर है। तो दो नॉर्थ पोल हो गया, एक ज्योग्राफिकल नॉर्थ, एक मैग्नेटिक नॉर्थ। उसी तरह से दो साउथ पोल हो गया, एक ज्योग्राफिकल साउथ, एक magnetic south. Geographical north, geographical south को मिलाने वाला जो ये वर्टिकल लाइन है, इसको ज्योग्राफिकल एक्सिस कहेंगे। मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ, ये मैग्नेटिक साउथ है, ये पॉइंट मैग्नेटिक नॉर्थ है, दोनों को मिलाने वाले लाइन को मैग्नेटिक एक्सिस कहेंगे। और दोनों एक्सिस के बीच का एंगल कितना है, 11.3 डिग्री। ये आपका अर्थ है, ये ज्योग्राफिकल एक्सिस है, ये वर्टिकल जो लाइन है इसको हम क्या कहेंगे, ज्योग्राफिकल एक्सिस। अब सोचिए, एक ऐसा सर्कल अर्थ के सरफेस पर, एक ऐसा सर्कल जिस सर्कल का प्लेन इस ज्योग्राफिकल एक्सिस पर परपेंडिकुलर हो और वो सर्कल सबसे बड़ा हो, उस सर्कल को हम ज्योग्राफिकल इक्वेटर कहेंगे। यानी भौगोलिक विषुवत वृत्त किसको कहते हैं? सबसे बड़ा सर्कल। इससे अगर ऊपर हम सर्कल बनाएँगे तो वो छोटे साइज का होगा, उसके ऊपर और छोटे साइज का, तो सबसे बड़ा सर्कल अर्थ के सरफेस पर यही बनेगा। और इस सर्कल का जो प्लेन है, ये जो प्लेन है सर्कल का, यह इस ज्योग्राफिकल एक्सिस पर क्या है, परपेंडिकुलर है। तो इस सर्कल को, ये जो सबसे बड़ा सर्कल है, इसको हम ज्योग्राफिकल इक्वेटर कहते हैं, यानी भौगोलिक विषुवत वृत्त। जबकि देखिए ये अर्थ है, इस एक्सिस को हम मैग्नेटिक एक्सिस कहते हैं। तो वह ग्रेटेस्ट सर्किल, ये जो सर्किल है सबसे बड़ा है, और इस सर्किल का जो प्लेन है ये मैग्नेटिक एक्सिस पे परपेंडिकुलर है। देख रहे हैं इस एक्सिस पे, इस अक्ष पे ये लंब है, सर्किल का जो प्लेन है वो मैग्नेटिक एक्सिस पे परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो इस ग्रेटेस्ट सर्किल को हम मैग्नेटिक इक्वेटर कहते हैं। मैग्नेटिक इक्वेटर को हिंदी में कहते हैं चुंबकीय विषुवत वृत्त, ज्योग्राफिकल इक्वेटर को कहते हैं भौगोलिक विषुवत वृत्त। क्लियर है? तो चुंबकीय विषुवत वृत्त, इस वृत्त के तल पर लंबवत जो अक्ष होगा उसको हम मैग्नेटिक एक्सिस कहते हैं, और ज्योग्राफिकल इक्वेटर यानी भौगोलिक विषुवत वृत्त के तल पर जो लंबवत अक्ष होगा इसको हम ज्योग्राफिकल इक्वेटर कहते हैं। तो मैग्नेटिक इक्वेटर क्या हो गया? It is the greatest circle on the earth surface whose plane is perpendicular to the magnetic axis. यह पृथ्वी के सतह पर सबसे बड़ा वृत्त है जो चुंबकीय अक्ष पर लंब होता है, और यह पृथ्वी के सतह पर सबसे बड़ा सर्कल है जो भौगोलिक अक्ष पर लंब होता है।
ये है अर्थ, ये हो गया ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल, ये हो गया मैग्नेटिक नॉर्थ पोल, ये हो गया ज्योग्राफिकल साउथ, ये हो गया मैग्नेटिक साउथ। तो ये जो मैग्नेट है, इस मैग्नेट का नॉर्थ पोल नीचे है, तो नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन इस तरह से निकलते हुए कहाँ जाएगा? साउथ पोल में। ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन को दिखाया गया है जो अर्थ के चारों तरफ बनता है। नॉर्थ पोल से निकल रहा है, नीचे नॉर्थ पोल है, यहाँ देख रहे हैं, ये जो बार मैग्नेट है इसका नॉर्थ पोल नीचे है, तो यहाँ नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल के कहाँ जाएगा? साउथ पोल में। तो इस तरह से नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ये नॉर्थ पोल है आपका, यहाँ एन लिखा हुआ नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल से मैग्नेटिक फील्ड लाइन बाहर आएगा और साउथ पोल में मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर जाएगा। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन ड्रॉ किया गया है, ये अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड को बताता है। यानी ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, ये मैग्नेटिक नॉर्थ क्या है? एक प्लेस है, अर्थ पर एक जगह है, जिस जगह पर अगर एक छड़ चुंबक को लटकाया जाए, अब ध्यान से देखिएगा, ये जो मैग्नेटिक नॉर्थ है, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइन बिल्कुल वर्टिकल हो गया, देख रहे हैं, ये अर्थ के सरफेस पर परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पर अगर एक बार मैग्नेट लटकाइएगा तो वो बिल्कुल मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग जाके सेट होगा। मैग्नेटिक फील्ड में बार मैग्नेट को रखने पर उस पर टॉर्क लगता है और वो फील्ड के अलोंग सेट होता है। यहाँ पर अगर बार मैग्नेट लटकाइएगा तो वो नॉर्थ पोल किधर जाएगा? आगे, साउथ पोल पीछे रहेगा। यानी साउथ पोल को अट्रैक्ट करेगा ये नॉर्थ पोल और इधर नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट करेगा ये साउथ पोल। तो ये आपका हो गया मैग्नेटिक फील्ड लाइन। मान लीजिए यह एक पॉइंट है, इस पॉइंट से कितना लाइन पास होगा? तो इसका जवाब है इन्फिनाइट। एक बिंदु से अनंत रेखाएं गुजरती है। उसी प्रकार एक बिंदु से इन्फिनाइट प्लेन पास होता है। जैसे देखिए, यह एक पॉइंट है, इससे एक लाइन ये गुजर गया, दूसरा लाइन ये पास हो गया, तीसरा लाइन ये पास हो गया, बहुत सारा लाइन पास होगा। अगर लाइन के जगह हम प्लेन लें तो यह एक प्लेन पास हो रहा है, दूसरा प्लेन इस तरह से पास होगा, तीसरा प्लेन इस तरह से पास होगा। समझ रहे हैं? तो इसका मतलब एक पॉइंट से कितना प्लेन पास हो सकता है? इन्फिनाइट। जबकि एक पॉइंट और एक लाइन, इससे केवल एक ही प्लेन पास होगा। Only one plane can pass through a point and a given line. यह एक पॉइंट है और यह एक लाइन है, इस पॉइंट और इस लाइन से केवल एक ही प्लेन पास होगा। एक पॉइंट और एक लाइन से एक प्लेन पास होगा, जबकि सिर्फ एक पॉइंट से इन्फिनाइट प्लेन पास होगा।
अब देखिए, ये अर्थ है, ये ज्योग्राफिकल एक्सिस है और ये मैग्नेटिक एक्सिस है। मान लीजिए अर्थ के सरफेस पर एक जगह है, प्लेस है, जगह। मान लीजिए ये प्लेस कोई भी प्लेस हो सकता है, मान लो ये दिल्ली है, बैंगलोर है, कोई भी प्लेस है अर्थ पर, तो वह प्लेस बिल्कुल पॉइंट की तरह दिखेगा। इस प्लेस और ये जो ज्योग्राफिकल एक्सिस है, ये एक लाइन है, तो यह पॉइंट और इस लाइन से जो भी वर्टिकल प्लेन पास होगा उसको हम ज्योग्राफिकल मेरिडियन कहते हैं, यानी भौगोलिक याम्योत्तर। ज्योग्राफिकल मेरिडियन क्या है? ज्योग्राफिकल मेरिडियन एक वर्टिकल प्लेन है, एक उदग्र तल है, बहुत बड़ा प्लेन होता है ज्योग्राफिकल मेरिडियन, जो किससे पास होता है? जो किसी जगह और ज्योग्राफिकल एक्सिस से पास होता है। जब हम जगह बोलते हैं तो समझ लो पॉइंट है, और जब ज्योग्राफिकल एक्सिस बोलते हैं तो समझ लो एक लाइन है। तो ज्योग्राफिकल एक्सिस और किसी प्लेस से जो वर्टिकल प्लेन पास होगा उसको हम ज्योग्राफिकल मेरिडियन कहते हैं। उसी तरह से मैग्नेटिक एक्सिस और किसी प्लेस से जो वर्टिकल प्लेन पास होगा उसको हम मैग्नेटिक मेरिडियन कहते हैं। तो इसका मतलब ज्योग्राफिकल मेरिडियन क्या है? एक वर्टिकल प्लेन है। यह वर्टिकल प्लेन कहाँ कहाँ से पास होता है? वह किसी जगह से और ज्योग्राफिकल एक्सिस से पास होता है। मैग्नेटिक मेरिडियन भी क्या है? एक वर्टिकल प्लेन है जो कहाँ से पास होता है? वह किसी जगह और मैग्नेटिक एक्सिस से पास होता है। तो ज्योग्राफिकल मेरिडियन का अगर डिफिनेशन लिखना आएगा एग्जाम में तो लिखिएगा it is a vertical plane which passes through a given place and geographical axis. जबकि मैग्नेटिक मेरिडियन क्या है? It is also a vertical plane which passes through a given place and magnetic axis. Hindi में कहें तो भौगोलिक यामोत्तर एक ऊर्ध्वाधर तल है जो पृथ्वी के किसी जगह और भौगोलिक अक्ष यानी ज्योग्राफिकल एक्सिस से गुजरता है, और मैग्नेटिक मेरिडियन एक ऊर्ध्वाधर तल है जो पृथ्वी के किसी स्थान और चुंबकीय अक्ष से गुजरता है। यह दोनों वर्टिकल प्लेन है। अब है एलिमेंट्स ऑफ अर्थ magnetism, भूचुंबकत्व के घटक। तो देखिए अर्थ का जो magnetism है यानी भूचुंबकत्व जो है, पृथ्वी का जो चुंबकत्व है, उसका तीन घटक है, तीन एलिमेंट है। पहला है डिक्लाइनेशन, जिसको हम दिक्पात कहते हैं, इसका सिंबल है थीटा। दूसरा है इंक्लाइनेशन, जिसको हम फाई कहते हैं, हिंदी में नमन कोण या नति कहते हैं। और तीसरा है बी एच। बी एच का मतलब हो गया अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर क्वांटिटी है, तो मैग्नेटिक फील्ड जैसे ये बी क्या है, अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है, तो ये वेक्टर क्वांटिटी है, इसका दो कंपोनेंट आएगा, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, एक वर्टिकल कंपोनेंट। तो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट को बी एच कहेंगे और वर्टिकल कंपोनेंट को बी वी कहते हैं।
तो ये बी एच हो गया अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का horizontal component. What is B H? B H is the horizontal component of earth magnetic field B. B क्या है? ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है। बी एच क्या है? अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है। बी भी क्या है? अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का वर्टिकल कंपोनेंट है। मान लीजिए अर्थ के किसी जगह पर, अर्थ पर बहुत सारा जगह है, मान लीजिए कोई भी एक जगह सेलेक्ट करते हैं, जैसे मान लो सेलेक्ट कर लिए न्यू दिल्ली, तो नई दिल्ली एक जगह है, वहाँ पर दो मेरिडियन होगा। अर्थ के किसी भी प्लेस पे दो मेरिडियन होगा, एक ज्योग्राफिकल मेरिडियन होगा, तो ज्योग्राफिकल मेरिडियन क्या है? एक वर्टिकल प्लेन है, देख रहे हैं, और एक मैग्नेटिक मेरिडियन होगा, यह भी वर्टिकल प्लेन है। तो यहाँ पर दो वर्टिकल प्लेन होगा अर्थ के किसी भी जगह पर। अर्थ सरफेस पर कोई भी आप जगह लोगे तो वहाँ दो मेरिडियन होगा, एक एम एम, एम एम का मतलब हो गया मैग्नेटिक मेरिडियन यानी चुंबकीय यामोत्तर, और एक हो गया जी एम यानी ज्योग्राफिकल मेरिडियन। और यह दोनों वर्टिकल प्लेन के बीच का जो एंगल होता है इसी को हम डिक्लाइनेशन यानी थीटा कहते हैं। तो डिक्लाइनेशन का डेफिनेशन क्या होगा? The angle between geographical meridian and magnetic meridian is called declination. Geographical meridian तथा मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच के कोण को थीटा यानी दिक्पात कहते हैं। अर्थ के किसी भी जगह पर आप चले जाओ, प्रत्येक जगह पर दो प्लेन होता है, एक ज्योग्राफिकल मेरिडियन, एक मैग्नेटिक मेरिडियन, और दोनों के बीच के एंगल को ही थीटा कहते हैं। थीटा का मान अलग-अलग जगह के लिए अलग-अलग आता है। अब देखो ये जो मैग्नेटिक मेरिडियन है यह एक वर्टिकल प्लेन है। यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है एम एम, एम एम का मतलब यह जो मैग्नेटिक मेरिडियन है एक वर्टिकल प्लेन है, और मैग्नेटिक मेरिडियन में ही मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होते हैं। अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन मैंने ड्रॉ किया था वो मैग्नेटिक मेरिडियन में होते हैं। तो मान लीजिए ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बी है। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड हमेशा मैग्नेटिक मेरिडियन में होता है, इसको याद रखिएगा। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड हमेशा मैग्नेटिक मेरिडियन में होता है। तो ये मान लो अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बी है जो कि हॉरिजॉन्टल लाइन से फाई एंगल पर है। तो इसका मतलब इस फाई को क्या कहेंगे? नमन कोण या नति, इंग्लिश में बोलते हैं इंक्लाइनेशन। क्योंकि जब भी किसी चुंबक को आप एक रस्सी से बांध के लटकाइएगा तो वो हमेशा मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग सेट होगा। मान लीजिए एक बार मैग्नेट को अगर लटकाया जाए इस तरह से, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड चूंकि नीचे की ओर है तो वह मैग्नेट इस तरह से लटकेगा। अगर इसको हम रस्सी से टांग दें तो यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड है अर्थ का इधर है, तो वह बार मैग्नेट मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग सेट होगा, नॉर्थ पोल नीचे रहेगा फील्ड के अलोंग, साउथ पोल पीछे रहेगा।
तो यह जो मैग्नेट है, कोई भी मैग्नेट को जब आप स्वतंत्र रूप से लटकाइएगा तो वह हॉरिजॉन्टल लाइन से कुछ एंगल पर जाकर सेट होता है। उसी एंगल को हम कहते हैं इंक्लाइनेशन, यानी नमन कोण या नति। तो मान लीजिए यह जो बार मैग्नेट है यह हॉरिजॉन्टल लाइन से फाई एंगल पर झुका हुआ है, तो इस मैग्नेटिक फील्ड का दो कंपोनेंट टूटेगा, एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट बी एच और एक vertical component B V. B H का वैल्यू हो जाएगा बी कॉस फाई, क्योंकि इधर फाई है, और बी वी का वैल्यू होगा बी साइन फाई। तो बी एच का फॉर्मूला हो गया B cos phi, B V का फॉर्मूला हो गया बी साइन फाई। जब डिवाइड करेंगे तो ये बी और बी कैंसिल होगा, sine phi by cos phi tan phi, इधर B V by B H, तो टेन फाई का फॉर्मूला होता है B V by B H. ये इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आता है। टेन फाई का वैल्यू होता है B V by B H, जहां बी वी क्या है, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का वर्टिकल कंपोनेंट, और बी एच क्या है, अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। क्लियर है? तो तीनों चीज क्लियर हो गया। डिक्लाइनेशन होता है दोनों मेरिडियन के बीच का एंगल, इंक्लाइनेशन होता है अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड है वो हॉरिजॉन्टल लाइन से जितना एंगल बनाता है उसको इंक्लाइनेशन कहते हैं। अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड बी है और ये हॉरिजॉन्टल लाइन है, ये हॉरिजॉन्टल लाइन से जितना एंगल बनाएगा इसको हम फाई कहते हैं, और बी एच कहते हैं अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट। तो चलिए अब लिखना स्टार्ट करिए। हेडिंग है द अर्थ magnetism. अर्थ को, अर्थ को इंग्लिश में टेरेस्ट्रियल भी कहते हैं, टेरेस्ट्रियल magnetism. पहले ये डायग्राम बनाइए। देखिए क्या लिखा हुआ है, the earth is a natural source of magnetic field. हमारा जो पृथ्वी है वो मैग्नेटिक फील्ड का एक प्राकृतिक स्रोत है, क्योंकि पृथ्वी के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बनता है। It has been assumed that earth has a magnetic dipole located at its centre. ऐसा मान लिया गया है कि अर्थ के सेंटर पर एक मैग्नेटिक डाइपोल है और उसी डाइपोल के कारण ये मैग्नेटिक फील्ड बनता है।
The axis of the dipole makes an angle of 11.3 degree with earth axis of rotation. यानी ज्योग्राफिकल एक्सिस और मैग्नेटिक एक्सिस के बीच का एंगल है 11.3 डिग्री, और अर्थ जो रोटेट करता है अपने एक्सिस पर वो ज्योग्राफिकल एक्सिस के अबाउट रोटेट करता है। The magnetic lines of force due to dipole are shown in the figure. The magnetic poles are different from geographical poles. Magnetic north और मैग्नेटिक साउथ पोल अलग होता है, जबकि ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ पोल अलग होता है। The pole near the geographical north pole is called is called magnetic north pole and the pole near the geographical south pole is called magnetic south pole. आप डायग्राम में देख सकते हैं, ज्योग्राफिकल साउथ पोल के जो नज़दीक पोल होता है उसको मैग्नेटिक साउथ पोल कहते हैं, और ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल के जो नज़दीक पोल होता है, ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल के जो नज़दीक पोल होता है उसको मैग्नेटिक नॉर्थ पोल कहते हैं। A freely suspended magnet near the earth surface will always stay along the magnetic field there. अगर किसी मैग्नेट को हम फ्रीली सस्पेंड करें, मुक्त रूप से लटका दें, तो वह हमेशा उस जगह पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा अर्थ का उसके अलोंग जाके सेट हो जाएगा। Some important terms related to earth magnetism are. Earth के magnetism से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म है। पहला है magnetic meridian. Magnetic meridian at a place, किसी जगह पर जो मैग्नेटिक मेरिडियन होता है is a plane, वह एक प्लेन होता है। आप वर्टिकल प्लेन भी लिख सकते हैं, which contains the place and the magnetic axis, जो प्लेन उस प्लेस और मैग्नेटिक एक्सिस से पास होता है। A freely suspended magnet always stays in the plane of magnetic meridian. जब भी आप किसी चुंबक को लटकाइएगा तो वह हमेशा मैग्नेटिक मेरिडियन के प्लेन में ही लटकेगा, क्योंकि आपको हम बताया है कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन हमेशा मैग्नेटिक मेरिडियन में बनता है। ठीक है, so magnetic meridian is a vertical plane passing through the axis of a freely suspended magnet. इसलिए जब भी मैग्नेट को लटकाते हैं तो वो मैग्नेटिक मेरिडियन प्लेन में लटकता है, तो वह मैग्नेटिक मेरिडियन क्या हो गया, एक वर्टिकल प्लेन हो गया जो फ्रीली सस्पेंडेड मैग्नेट के एक्सिस से पास होता है। सेकेंड है geographic meridian. Geographic meridian at a place is a plane which contains the place and geographical axis. जो उस प्लेस से और ज्योग्राफिकल एक्सिस से पास होता है उसको हम क्या कहते हैं, geographic meridian.
थर्ड नंबर देखिए क्या है, magnetic equator. It is a great circle on the earth surface. Earth के सरफेस पर यह बहुत बड़ा सर्कल है, सबसे बड़ा सर्कल है, which is perpendicular to the magnetic axis, जो मैग्नेटिक एक्सिस पर क्या है, परपेंडिकुलर है। Elements of earth magnetism, there are three element of earth magnetism. Earth magnetism का तीन एलिमेंट है। फर्स्ट है declination. At a given place the angle between geographic meridian and magnetic meridian is called declination. किसी भी जगह पर दोनों मेरिडियन के बीच के एंगल को डिक्लाइनेशन कहते हैं। सेकेंड देखिए क्या है, एंगल ऑफ डिप और inclination. It is the angle between earth magnetic field B and the horizontal direction in magnetic meridian. तो मैग्नेटिक मेरिडियन में अर्थ का जो मैग्नेटिक फील्ड बी है और जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन है उसके बीच के एंगल को फाई कहते हैं। ये आपका हो गया ज्योग्राफिकल मेरिडियन, ये वाला प्लेन हो गया, ये जो प्लेन देख रहे हैं ये मैग्नेटिक मेरिडियन है। मैग्नेटिक मेरिडियन में ही मैग्नेटिक फील्ड होता है। जब आप चुंबक को लटकाएँगे तो इसी मैग्नेटिक फील्ड बी के अलोंग सेट होगा। ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन है, ठीक है। जैसे किसी बुक को आप खोल के रखते हैं ठीक उसी प्रकार का ये डायग्राम है। ये बी एच हो गया अर्थ के मैग्नेटिक फील्ड बी का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और बी वी हो गया वर्टिकल कंपोनेंट। बी एच का value B cos phi, B V का value B sine phi, tan phi B V by B H. Horizontal component of earth magnetic field. It is the component of earth magnetic field in horizontal direction in the magnetic meridian. This direction is towards the magnetic north. ये मैग्नेटिक मेरिडियन है, ये अर्थ का मैग्नेटिक फील्ड है, ये बी एच हो गया हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट, बी भी हो गया वर्टिकल कंपोनेंट, ये एंगल फाई है। जब भी आप किसी मैग्नेट को लटकाइएगा तो ये नॉर्थ पोल फील्ड के अलोंग होगा नीचे की ओर, साउथ पोल पीछे होगा। ये जो कलर्ड पोर्शन है शेडिंग किया हुआ, ये नॉर्थ पोल है और इधर साउथ पोल है। तो नॉर्थ पोल नीचे है मैग्नेटिक फील्ड के अलोंग, इधर हो गया हॉरिजॉन्टल लाइन, तो ये मैग्नेटिक फील्ड और हॉरिजॉन्टल लाइन के बीच के एंगल को फाई कहते हैं। चलिए ये टॉपिक यहाँ पे ख़त्म हो रहा है। अब हिंदी मीडियम वाले बच्चे लिखेंगे।
भूचुंबकत्व, अर्थ magnetism.
तो ये टॉपिक यहाँ पे ख़त्म हो गया। आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए। Thank you.